तो स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपका मेरे यूट्यूब चैनल Fantasy Selector पर। और आज के इस वीडियो के अंदर जहां पर श्रीलंका और इंडिया के बीच होने वाले इस तीसरी टी ट्वेंटी मैच का हम पूरा एनालिसिस और प्रोडिक्शन करने वाले हैं कि कौन से प्लेयर एक्चुअली हमको जितवाएंगे या कौन से प्लेयरों को हमको छोड़ देना है, टीम में लेके नहीं जाना है। लेकिन इसी वीडियो के अंदर आपको मैं ग्रैंड लीग की टीम कैसे बनानी है, कौन से ट्रम्प ऑप्शंस होंगे डिफरेंशियल प्लेयर्स के रूप में दोनों टीमों की तरफ से, उनके नाम बताऊंगा जिसके दम पर आप अपनी ग्रैंड लीग की जितनी मर्जी उतनी टीमें बना सकते हैं। और उनमें से पांच टीमें ले जाकर के आप एक प्राइम कॉन्टेस्ट में जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका ज्वाइनिंग अमाउंट वो तो उनतालीस रुपए होगा। लेकिन अगर आप आज इस मैच के पहले एक एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा, अगर आप उसको डाउनलोड करके उस पांच टीमों के साथ जाएंगे तो वो उनतालीस रुपए का कॉन्टेस्ट आपको मिलेगा केवल एक रुपए में, और वो भी एक रुपए में पांच टीमों के साथ आप जाकर के वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको एक बाइक और प्लस लाखों का कैश प्राइज वो आपका विनिंग अमाउंट होगा। यानी कि पांच चांसेस आपके पास केवल एक रुपए में आने वाले हैं। तो उस ऑफर को आप अवेल कैसे करेंगे, कैसे आप उसमें ज्वाइन हो सकते हैं कॉन्टेस्ट में, ये सारे डिटेल्स आगे आपको मैं बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर। लेकिन ये वीडियो शुरू से अंत तक आप देखिएगा जरूर, जो कि मैच श्रीलंका और इंडिया के बीच में खेला जाएगा 30 जुलाई को शाम को 7 बजे से। और आपको पता ही है पल्लेकेले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम पर ये मैचेस होंगे। और जहां पर अभी तक के जो दो मैचेस हमने देखे कंप्लीट होते हुए सेम विकेट पर दोनों मैचेस खेले गए। आज उम्मीद है कि साथ थोड़ी डिफरेंट पिच मिले, कोई फ्रेश ट्रैक देखने को मिले, क्योंकि पहले दोनों मैचेस जो देखने को मिले हमको एकदम सेम पिच पर बैक टू बैक दो दिन मैचेस हुए और वहां पर देखने को मिला काफी सारी पैचेस वहां पर बने हुए थे और उन पैचेस पर जब गेंद टिप्पा खाती थी तो फंस करके बल्ले पर आती थी या तो टर्न अच्छी खासी होती थी। आज पूरी उम्मीद है कि एक फ्रेश ट्रैक पर मैच खेला जाएगा। जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले फील्डिंग करने जाएगी, चूंकि कंडीशंस यहाँ पर जो आज बताई जा रही हैं वो है कि क्लाउडी रहेंगी और सुबह के टाइम पर तो शायद बारिश भी होगी, यानी कि करीब ग्यारह बारह बजे के आसपास दोपहर के टाइम तक वहां पर बारिश की भी संभावना फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट है। लेकिन शाम को बारिश का कोई फोरकास्ट नहीं आया है, बादल मैदान पर बने रहेंगे। और अभी तक के जो दो मैचेस कंप्लीट हुए, जहां पर सेकंड मैच में तो इंडियन टीम ने डकवर्थ लुइस के हिसाब से जो आठ ओवर में अठहत्तर का स्कोर चेज करने को मिला था, पहले श्रीलंका ने एक सौ इकसठ रन बनाया था नौ विकेट पर, उसके जवाब में तो वहां पर इंडियन टीम ने मैच के स्कोर को बड़े आसानी से चेज किया, सात विकेट से मैच को जीता। नाइट मैच ही वो भी था, पहला मैच भी नाइट ही था, वहां पर पहले बैटिंग करने के बाद इंडियन टीम जीती थी। लेकिन एक चीज जो क्लियरली हमको देखने को मिला पल्लेकेले की इस पिच पर, ना सिर्फ इन दोनों टी ट्वेंटी मैचेस में जो इंडिया और श्रीलंका के बीच हुआ, बल्कि इसके पहले के चार और मैचेस आप ले लीजिए जो कि लंका प्रीमियर लीग के खेले गए थे इसी जुलाई के महीने में ही 2024 के अंदर, साफ वहां पर देखने को मिलता था कि नई गेंद से यहां पर जम के रन बनता है ग्यारहवें बारहवें तेरहवें ओवर तक। उसके बाद जब बॉल सॉफ्ट हो जाती है और पिच जो कि डेफिनेटली काफी सारे पैचेस के साथ आती है, एकदम हार्ड होती है शुरू में, बाद में जाकर के पिच पर भी गेंद फंसने लगती है सॉफ्ट होने के बाद गेंद के, तब वहां पर आखिरी डेथ ओवर्स में रन बनाना मुश्किल हो जाता है। तो यहां पर अगर आप देखें तो अभी तक के जो लास्ट के छह मैचेस हुए हैं, इसी वजह से ऐसा कोई वन साइडेड नहीं जाता कि जो पहले बैटिंग करेगी टीम वही जीतेगी या जो सेकंड बैटिंग करेगी टीम वही जीतेगी। जो टीम बेहतर परफॉर्म करेगी, आखिरी ओवर्स का ज्यादा फायदा उठा पाएगी, वही मैचेस जीतेगी। और अभी तक अगर आप देखें एक यूनिक चीज जो यहाँ पर देखने को मिलती है, जो कि मेंस क्रिकेट में बहुत कम देखने को मिलता है, कि इन छह मैचेस में लास्ट के बयालीस विकेटें मिली हैं स्पिन को और अड़तीस विकेटें मिली हैं पेस को, जिसमें पेसर्स ज़्यादातर विकेट लेके जाते हैं पहले इनिंग में और स्पिनर्स अपनी ज़्यादातर विकेट लेके जाते हैं सेकेंड इनिंग में। तो ये चीज़ काफ़ी क्लियरली है जो दिखाती है कि काफ़ी हद तक ये जो पिच है उस पर मैच वही जीतेगा, चाहे वो पहले बैटिंग करे चाहे सेकंड बैटिंग करे, जो आखिरी के ओवर्स में अच्छी बॉलिंग कर जाए और साथ ही साथ उसमें ठीक ठाक बैटिंग कर जाए। क्योंकि जब गेंद सॉफ्ट होती है तो वहां पर रन बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो ये तो हमने अभी तक के हुए मैचेस के बेसिस पर चीजें आपको बताई पिच रिपोर्ट में, लेकिन एक्चुअली पिच रिपोर्ट क्या आने वाला है, वहां पर पिच कौन सी रहेगी आज के इस मैच के लिए, उसके लिए जो पिच रिपोर्ट मैं समझ पाऊंगा वो आपको मैं ऑडियो के द्वारा हिंदी में पोस्ट कर दूंगा अपने इसी टेलीग्राम के चैनल पर। वहीं पर आपको टॉस का और प्लेइंग इलेवन का अपडेट भी मिल जाएगा और स्मॉल लीग की अपनी Final Team भी दे दूंगा। और अगर आपने इस वीडियो पर 2000 लाइक्स पूरे करवा दिए तो छह ग्रैंड लीग की टीम भी वो आपको मैं यहाँ पर दूंगा। तो जाकर के इसको ज्वाइन जरूर कर लीजिए इस टेलीग्राम के चैनल को, जिसको जिसका लिंक जो है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में जो पिन किया हुआ कमेंट है इन दोनों जगहों पर मिल जाएगा। तो जाकर के लिंक को क्लिक करना है, इस टेलीग्राम के चैनल पर पहुंचना है और नीचे यहाँ पर एक ज्वाइन बटन दिखाई पड़ेगा, उसको क्लिक करके ज्वाइन हो जाना है और लाइक और वीडियो को शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके आगे बढ़ना है। दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन आपके सामने है फिलहाल के लिए, लेकिन जहां तक मुझे लगता है कि सिमिलर प्लेइंग इलेवन आज के इस मैच पर दोनों टीमों की तरफ से तो नहीं खेलने वाली। यहाँ पर चेंजेस हो सकते हैं। पिछले मैच पर रमेश मेंडिस को खिलाया श्रीलंकन टीम ने, वहां पर इनके जो बाएं हाथ के तेज गेंदबाज थे दिलशान मधुशंका की जगह पर, इनसे ओवर अगर खेलेंगे एक बार फिर से तो वही दो से तीन ओवर ही कराएंगे ऑफ स्पिन के। बाकी पिछले मैच में हसरंगा, महीश तीक्षणा, मथीसा पथिराना और असीता फर्नांडो भी खेले थे। और बैटिंग ऑर्डर आप देख रहे हैं, जहां पर बैटिंग ऑर्डर में मुझे चेंजेस की संभावना काफी कम दिखाई पड़ती है, लेकिन बॉलिंग वहां पर चेंजेस जरूर होंगे। इसके बाद अगर हम बात करें इंडियन टीम की, तो पिछले मैच में आपने देखा होगा शुभमन गिल नहीं खेले थे बैक स्पैजम की वजह से, तो उनकी जगह पर संजू सैमसन से ओपन कराया। पहली गेंद पर भाई साहब आउट हो गए महीश तीक्षणा की गेंद पर। बाकी जायसवाल थे कप्तान, इसके बाद हार्दिक पांड्या जिन्होंने पूरे बॉलिंग की चार ओवर की और बेहतरीन बॉलिंग की बेसिकली पिछले मैच में। बाकी ऋषभ पंत, रियान पराग, रिंकू सिंह और बैटिंग ऑर्डर तो इंडियन टीम में फिलहाल जब से गौतम गंभीर जी आए हैं कोच के रूप में, वो आप फिक्स मान नहीं सकते। हाँ, नंबर तीन तक काफी हद तक फिक्स है कि सूर्य कुमार यादव नंबर तीन पर ही आएंगे, लेकिन बाई चांस अगर बाएं हाथ का बल्लेबाज आउट होता है जो ओपनर, तो वहां पर ऋषभ पंत भी आपको नंबर तीन पर जाते हुए दिखाई पड़ेंगे। और उसके बाद वही होता है कि left hand right hand combination बनाए रखते हैं। मोहम्मद सिराज को मुझे लगता है कि बैठाया जाएगा बाहर, बॉलिंग में चेंजेस यहाँ पर डेफिनेटली हो सकते हैं। और चेंजेस के बाद प्लेयर्स जो आ सकते हैं प्लेइंग इलेवन में, उसमें शुभमन गिल एक हैं, सुंदर को भी मौका मिल सकता है, शिवम दुबे, खलील अहमद को अभी तक मौका मिला नहीं है, जहां तक मुझे लगता है कि चांस मिलेगा। पावर प्ले और डेथ ओवर में अगर सिमिलर प्लेइंग इलेवन खेला तो ये लोग बॉलिंग करेंगे, बाकी तो जो भी प्लेइंग इलेवन में आएगा, जैसे खलील अहमद आ गए तो ये भी पावर प्ले डेथ ओवर में आपको बॉल करते हुए दिखाई पड़ेंगे, जिसकी जगह पर आएंगे उसकी जगह पर। और वाशिंगटन सुंदर भी अगर प्लेइंग इलेवन में आ गए तो ये भी पावर प्ले में भी बॉलिंग कर सकते हैं, चूंकि अगर विकेट जल्दी निकला वहां से श्रीलंकन टीम की तरफ से तो कुशल परेरा हो गए, कामिंदु मेंडिस हो गए, वो लेफ्ट हैंडर्स आते हैं जब बैटिंग करते हैं तो उनके सामने इनको बॉलिंग में लगाया जाएगा। इसके बाद श्रीलंकन टीम का भी बेंच आप देख सकते हैं, दुनिस वेल्लालागे, दिनेश चांदीमल को मौका मुझे मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इवन अविस्का फर्नांडो जबरदस्त फॉर्म में थे, लेकिन अभी तक इनको मौका मिला नहीं है, मुझे लगता है इनको मौका मिलना चाहिए। बाकी यहाँ पर इनके पावर प्ले और डेथ ओवर के बॉलर्स। अब हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे उस ऑफर के बारे में जो आपको मैं वीडियो को शुरू में कह रहा था कि अगर आज के इस वीडियो को देखते देखते इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में आपको मैंने माई इलेवन सर्किल एप्लीकेशन का एक लिंक दिया है। अगर आप उस लिंक से डाउनलोड कर लेते हैं एप्लीकेशन को, और अगर आपने पहले से डाउनलोड कर रखा है तो किसी घर में दूसरे फोन पर डाउनलोड कर लीजिए, तो आपको वो मिलेगा ऑफर जहां पर आप इस प्राइम कॉन्टेस्ट में, ये जो आपको प्राइम कॉन्टेस्ट लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा है ना, जब इस मैच को आप खोलेंगे इंडिया श्रीलंका वाले मैच को, तो वहां पर आपको एक प्राइम कॉन्टेस्ट दिखाई पड़ेगा जहां पर winning prize, top winning prize, first prize है एक लाख रुपए का कैश प्राइस प्लस एक बाइक, उनतालीस रुपए का ज्वाइनिंग अमाउंट आपको दिखाई पड़ेगा। लेकिन जब आप इस एप्लीकेशन को डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिए गए लिंक से डाउनलोड करेंगे, तब आज के इस मैच के पहले इंडिया श्रीलंका के बीच में जो होगा, आप पांच टीमें बना करके ज्वाइन कर सकते हैं इस उनतालीस रुपए के कॉन्टेस्ट को पांचों टीमों के साथ केवल एक रुपए में, और ये एक रुपए लगा करके आप जीत सकते हैं इतनी बड़ी प्राइस। तो पांच चांसेस आपको इसके लिए मिलेंगे, वो भी केवल एक रुपए में। लेकिन वही बात है कि डिस्क्रिप्शन या पिन कमेंट में जो लिंक है उससे पहले आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा नए यूजर के रूप में, तभी ये ऑफर एक्टिवेट होगा। बाकी जो ग्रैंड लीग भी वहां पर होती है, ग्रैंड लीग में भी आपके लिए वहां पर टॉप प्राइस जो होता है वो एसयूवी कार और लाखों का कैश प्राइस तो रहेगा ही। साथ ही साथ जब आपने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया तो वहीं पर आपको, चूंकि आप नए यूजर हैं तो आपको पहला डिपॉजिट जो करने का मौका मिलता है उस पर आपको मिलता है बीस परसेंट का एक्स्ट्रा कैश आपकी पहली डिपॉजिट पर। जैसे ही आपने डाउनलोड कर लिया एप्लीकेशन को, आप देखेंगे जहां पर लिंक मैंने दिया है डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट में, वहीं पर आपको मैंने एक कूपन कोड भी दिया हुआ है SELECT20, उसको लगा करके SELECT20, उसको लगा करके आप हज़ार का डिपॉजिट करेंगे तो बारह सौ मिलेगा, दो सौ के डिपॉजिट पर दो सौ चालीस, एक लाख के डिपॉजिट पर एक लाख बीस हज़ार रुपये, यानी कि बीस परसेंट का एक्स्ट्रा कैश। तो वो आपको हंड्रेड परसेंट यूजेबल नए ऑफर के रूप में मिल जाएगा। बाकी पंद्रह सौ का कैश बोनस वो तो रहेगा ही आपके लिए अलग से, ये तो अलग से रहेगा, जिसको आप डिफरेंट डिफरेंट लीग्स में अलग अलग परसेंटेज वाइज इस्तेमाल कर सकते हो और उसका फायदा उठा सकते हैं, मार्जिन बढ़ा सकते हैं। बाकी इस बात को तो ध्यान में रखना ही है, ज़्यादा आपको रिस्क लेना है नहीं। लेकिन हम आगे बढ़ेंगे और हम आपकी एनालिसिस करनी शुरू करेंगे, जहां पर आपको सबसे पहले श्रीलंकन टीम के प्लेयर्स के बारे में बताऊं, और ज़्यादा रिसेंट फॉर्म के बारे में ये डिस्कस करने की जरूरत है नहीं, लेकिन आप चाहें तो यहाँ पर इनिंग वाइज एनालिसिस देख सकते हैं कि कौन सा बैटर पहली इनिंग में या सेकंड इनिंग में कितना बेहतर खेलता रहा है पूरे टी ट्वेंटी करियर के दौरान, जिसमें कुशल मेंडिस पहली इनिंग के बेहतर बैटर दिखाई पड़ते हैं सेकंड इनिंग के कंपैरिजन में, जबकि पथुम निशंका इनका दोनों इनिंग का करियर एवरेज वो लगभग सिमिलर है। लेकिन वहीं पर अगर आप देखेंगे कुशल परेरा को, तो ये भी पहली इनिंग में बेहतर दिखाई पड़ते हैं सेकंड इनिंग के कंपैरिजन में, जबकि यहाँ पर जो कमिंदु मेंडिस हैं ये आपको सेकंड इनिंग में बेहतर बैटिंग करते हुए दिखाई पड़ते हैं पूरे करियर के दौरान पहली इनिंग के कंपैरिजन में। बैटिंग एवरेज वो आपको दिखाता है। जबकि बॉलर्स की बात कर लें तो मथीसा पथिराना एक ऐसे बॉलर हैं जो चाहे पहली इनिंग में बॉल करवा लीजिए, सेकंड इनिंग में बॉल करवा लीजिए, लगभग सिमिलर बॉलिंग करते हैं, हर बारहवीं गेंद पर एक विकेट लेते हैं। अभी तक जितनी भी बॉलिंग करके जितनी भी विकेट इन्होंने निकाली है टी ट्वेंटीज में, उसके बेसिस पर यह आंकड़ा निकलता है। जबकि महीश तीक्षणा इंटरेस्टिंगली जबकि एक स्पिनर है, सेकंड इनिंग में इनकी बॉलिंग स्ट्राइक रेट काफ़ी खराब है, पहली इनिंग का भी बहुत बेहतर नहीं है, लेकिन फिर भी जो भी है वो पहली इनिंग में ही है, वहीं पर ज़्यादा बेहतर दिखाई पड़ते हैं। दिलशान मधुशंका हो गए, असिता फर्नांडो हो गए, इनकी भी वो सारे आंकड़े आप देख सकते हैं, रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, जहां पर मथीसा पथिराना ने अभी तक पाँच विकेटें ले रखी हैं। बाकी परफॉर्मेंसेस आपके सामने है, जहाँ पर कुशल परेरा ने पिछले मैच में हाफ सेंचुरी लगाई और पथुम निशंका दोनों मैच में शानदार फॉर्म में दिखाई पड़े। कुशल मेंडिस पहले मैच में 45 और सेकंड मैच में 10 पर बना करके आउट हो गए। और आज के इस मैच में जैसे ही आप अपने प्लेयर सेलेक्ट करने जाएंगे और श्रीलंकन टीम के प्लेयर्स के बारे में देखेंगे तो लोग जा किसके साथ रहे हैं, लोग जाएंगे पथुम निशंका के साथ, लोग जाएंगे कुशल मेंडिस के साथ, अब कुशल परेरा के साथ भी लोग जाएंगे और नीचे आते चले जाएंगे तो और बाकी सभी को लोग टोटल इग्नोर करेंगे। हसरंगा के साथ काफ़ी सारे लोग जाने वाले हैं और बॉलिंग में पथिराना के साथ। तो ये पांच ऐसे ऑप्शन है श्रीलंका के पास या दिखाई पड़ेंगे आपको सिलेक्शन परसेंटेज वाइज। इन पांचों के साथ लगभग सारा जनता, सारी जनता जाने वाली है भारत के छह या सात प्लेयरों को लेने के साथ। और इन पांचों में से किसको कब इग्नोर करना है, कब लेके जाना है, मैं अपना प्रेडिक्शन अगर आपको दूं तो आज के इस मैच में चाहे पहले इनिंग की बैटिंग हो चाहे सेकंड इनिंग की बैटिंग हो, जैसे फॉर्म में दिखाई पड़े पथुम निशंका जरूर अच्छे चॉइस है। लेकिन कुशल मेंडिस की बात करें तो केवल पहली इनिंग की बैटिंग में लीजिएगा, सेकंड इनिंग की बैटिंग में लेने की जरूरत है नहीं, चूंकि सेकंड इनिंग की बैटिंग में वहां पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप जाइए। हालांकि आंकड़े बताते हैं कि पहली इनिंग में बेहतर बैटर है कुशल परेरा, तो पहली इनिंग की बैटिंग में ही इनको ट्राई करिएगा। लेकिन जब सेकेंड इनिंग की बैटिंग श्रीलंका की हो तो वहां पर केवल मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप पथुम निशंका के साथ जाएं। और जहां तक मुझे उम्मीद दिखाई पड़ रही है आज के इस मैच में, चूंकि अविष्का फर्नांडो भी खेलेंगे, अगर खेल रहे होंगे तो सेकेंड इनिंग की बैटिंग में आप इनको ट्राई करिएगा, वरना अगर ये नहीं खेल रहे बाई चांस आज के इस मैच में, या दिनेश चांदीमल ये भी अगर खेल रहे हैं तो इनको भी पहली इनिंग और सेकेंड इनिंग बैटिंग दोनों में ट्राई करना है। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि अगर अविष्का फर्नांडो या यहाँ पर दिनेश चांदीमल दोनों नहीं खेल रहे हो या कोई भी एक नहीं खेल रहा हो तो आप सेकेंड इनिंग की बैटिंग में वहां पर चरित असलंका को ट्राई करिएगा, सेकेंड इनिंग की बैटिंग में दसुन सनाका को ट्राई करिएगा, क्योंकि दसुन सनाका तब पहली इनिंग में भी अगर खेल रहे होंगे प्लेइंग इलेवन के अंदर तब पहली इनिंग की बॉलिंग में भी आपको बॉल करते हुए दिखाई पड़ सकते हैं, वहां पर ये ज़्यादा बेटर चॉइस हो जाएंगे। और इसके साथ साथ वानिंदु हसरंगा ये तो आपके टीम में रहेंगे ही रहेंगे, और मथीसा पथिराना को तो आपको स्किप करना ही नहीं है, ये बात तो लगभग पक्की है। और रमेश मेंडिस की जरूरत पड़ेगी नहीं, महेश तीक्ष्णा को भी मैं प्रेफर नहीं कर सकता चूंकि ग्रैंड लीग में आप चाहे तो रोटेट करिएगा, स्मॉल लीग में तो बिल्कुल नहीं। और जो बॉलिंग लाइनअप है उसमें से अगर दुनिथ वेल्लालागे खेलते हैं तो चाहे पहली इनिंग की बॉलिंग हो चाहे सेकंड इनिंग की बॉलिंग हो, इनको भी ट्राई अप करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर जो विक्रम सिंह हैं ये भी डोमेस्टिक सीजन बहुत अच्छा खेल करके आ रहे हैं, अभी एलपीएल में ही ऑलराउंडर हैं, ये भी एक बढ़िया चॉइस हो सकते हैं, लेकिन देखना पड़ेगा इनको मौका मिलता भी है या नहीं मिलता है। तो ये श्रीलंकन टीम थी, इनके प्लेयर्स का रिसेंट फॉर्म, करियर और किसको कहां पर लेके जाना है वो तो तय हो गया। लेकिन साथ ही साथ और आंकड़े भी हैं हेड टू हेड के वेन्यू के, जिसमें सबसे पहले देखेंगे कि India के खिलाफ जब टीम खेलती है श्रीलंका की तो वहां पर आप देखेंगे पथुम निशंका, कुशल मेंडिस, कुशल परेरा तीनों जबरदस्त परफॉर्मेंस करते रहे हैं अभी तक। इसके अलावा यहाँ पर कामिंदु मेंडिस को दो मैच में केवल अड़तीस रन, अभी पिछले मैच पर छब्बीस का हाईएस्ट स्कोर बनाया, लेकिन काफी धीमा खेले। इसके बाद चरित असलंका के आंकड़े भी कुछ खास नहीं है, दसुन सनाका भी बहुत ज़्यादा बेहतर नहीं खेले हैं, लेकिन वहां पर वानिंदु हसरंगा के नंबर्स आपको अच्छे दिखाई पड़ेंगे। बॉलिंग में मथीसा पथिराना इसी सीरीज में दो मैच में पांच विकेट ले चुके हैं। दिलशान मधुशंका के आंकड़े वैसे तो बहुत अच्छे हैं, हालांकि पहले मैच में थोड़े से महंगे साबित हुए थे तो पिछले दूसरे मैच में खिलाया नहीं गया, और इनका आंकड़ा जो नौ विकेटों का है पांच मैच में, उसमें से सात विकेटें तो पहली इनिंग की बॉलिंग में आई हैं, दो विकेटें सेकंड इनिंग की बॉलिंग में, लेकिन स्ट्राइक रेट सेकंड इनिंग में बेहतर है पहली इनिंग से, इवन पहली इनिंग का भी काफी शानदार है। ठीक उसी तरह से अगर आप देखेंगे मथीसा पथिराना तो दोनों इनिंग का स्ट्राइक रेट इनका जबरदस्त है। इसके अलावा ऊपर से बैटर्स का भी आप देख सकते हैं एवरेज पहली और सेकंड इनिंग का, तो ये हेड टू हेड क्या करते हैं, हालांकि हमने डिसाइड तो पीछे कर ही लिया कि किसको कब लेके जाना है। इसके बाद इस मैदान पर अपने होम ग्राउंड पर लगभग सभी प्लेयर्स का आंकड़ा जबरदस्ती आपको देखने को मिलेगा। खाली एक रमेश मेंडिस है जो कि यहाँ पर कुछ खास नहीं कर पाए हैं, बारह मैच में केवल चार विकेटें हैं, और कुछ हद तक आप महेश तीक्ष्णा को भी कह सकते हैं, सोलह मैच में केवल चौदह विकेटें हैं। और अगर आप नीचे आते चले तो असिता फर्नांडो के आंकड़े भी थोड़े कुछ खास देखने को नहीं मिलेंगे। और साथ ही साथ हालांकि इनके विक्रम सिंह का दो मैच में कम से कम बासठ रन तो है, विकेट एक ही है, लेकिन बाकी सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जो नंबर वाइज काफ़ी बेहतरीन रहे हैं, और उसमें भी पथुम निशंका पहली इनिंग में ज़्यादा बेहतर खेलते हैं यहाँ पर, लेकिन सेकंड इनिंग का बैटिंग एवरेज भी काफ़ी अच्छा है। और कुशल मेंडिस का तो आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये केवल पहली इनिंग की बैटिंग में आपकी टीम में आएंगे, और कुशल परेरा को आप सेकंड इनिंग की बैटिंग में ट्राई कर सकते हैं इनके सेकंड इनिंग के यहाँ के एवरेज को देखते हुए। पीछे आपको मैंने चीज़ें बता थी कि कुशल परेरा को पहली इनिंग की ही बैटिंग में आज ट्राई करना है, लेकिन वहाँ पर सब्जेक्ट टू अवेलेबिलिटी प्लेयर्स की कि किसको कहाँ खिलाया जा रहा है, दिनेश चांदीमल को अविष्का फर्नांडो को खिलाया जा रहा है या नहीं खिलाया जा रहा है, उस हिसाब से कुशल परेरा के बारे में फाइनल डिसीजन तो टेलीग्राम पर ही हम ले पाएंगे। तो ये अगर हम बात करें श्रीलंकन टीम के बारे में पूरी एनालिसिस थी। अब अब इंडियन टीम के बारे में बात करेंगे और इनके प्लेयर्स के स्टैट्स के बारे में तो ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत है नहीं इंडियन प्लेयर्स की। और शुभमन गिल पिछला मैच नहीं खेल पाए थे, लेकिन अगर आज के इस मैच में खेलेंगे तो किसी भी इनिंग की बैटिंग हो, खास करके सेकेंड इनिंग की अगर बैटिंग होगी तो ही मेरे टीम में शुभमन गिल खेलेंगे, अगर आज खेल रहे होंगे तो। वरना अगर संजू सैमसन को ही खिलाया जाता है तो किसी भी इनिंग की बैटिंग हो ये हमारे टीम में जरूर होंगे। सिमिलर हम यशस्वी जायसवाल के साथ भी और सूर्य कुमार यादव कप्तान के साथ भी जाएंगे, लेकिन अगर पहली इनिंग की बैटिंग है तो ऋषभ पंत भी हमारी टीम में होंगे। बाकी हार्दिक पांड्या के बारे में भी ज़्यादा सोचने विचारने की जरूरत है नहीं, दोनों ही इनिंग्स की बैटिंग में हो जाएंगे। और एक और चीज़ है कि अगर सेम पिच रही जो पहले और दूसरे मैच में यूज की गई थी और रियान पराग खेल रहे होंगे और वही बॉलिंग कॉम्बिनेशन के पांच मेन बॉलर, जिसमें से एक तो हार्दिक पांड्या भी हो जाते हैं, अक्षर पटेल दूसरे हो जाते हैं, दोनों ओवर्स तो पूरे करते हैं लेकिन ऑलराउंडर के तौर पर खेलते हैं। तो रियान पराग के अलावा अगर केवल पांच ही बॉलिंग ऑप्शन है, सेम पिच है, तो वहां पर आप रियान पराग को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, जो कि दो और तीन ओवर की बॉलिंग ये कर सकते हैं और बॉलिंग करके विकेट भी निकाल के दे सकते हैं। बाकी अक्षर पटेल, इनके बारे में भी ज़्यादा सोचने की जरूरत है नहीं। बिश्नोई, इनकी अगर मैं बात करूं तो सेकेंड इनिंग की बॉलिंग, ये चीज़ ध्यान रखिएगा मैं क्या बोल रहा हूं, सेकेंड इनिंग की बॉलिंग है तो ही इनको ट्राई करिएगा, पहली इनिंग की बॉलिंग में लेने की जरूरत है नहीं। अर्शदीप को भी चाहे पहली इनिंग की बॉलिंग हो चाहे सेकेंड इनिंग की बॉलिंग हो, दोनों जगह पर ट्राई करना है। सिराज अब देखना पड़ेगा खिलाएंगे इनको नहीं खिलाएंगे, हालांकि हो सकता है इनकी जगह पर मुझे लगता है खलील अहमद आएंगे और तब पहली इनिंग की बॉलिंग है तो खलील अहमद को आप ट्राई जरूर कर सकते हैं। और बाकी आंकड़े आपके सामने हैं, ज़्यादा देखने की जरूरत है नहीं इंडियन प्लेयर्स की तरफ से। क्लियर तो आपको मैंने कर ही दिया कि किसको कब कहाँ पे लेके जाना है। बाकी हेड टू हेड के स्टैट्स भी देख लें कि श्रीलंका के खिलाफ जब ये इंडियन टीम खेलती है तो आंकड़ों में संजू सैमसन आठ मैच में केवल 102 रन है, इनके आंकड़े कभी अच्छे नहीं रहे हैं श्रीलंका के खिलाफ। हालांकि सेकेंड इनिंग में उसमें भी ज़्यादा बेहतर रहे हैं, लेकिन जैसा मैंने आपको बता चुका हूं कि अगर आज ये खेल रहे होंगे तो हमारी टीम में रहेंगे। शुभमन गिल अगर खेलते हैं इनकी जगह पर तो शुभमन गिल केवल सेकेंड इनिंग की बैटिंग में रहेंगे। और बाकी यशस्वी जायसवाल दो मैच में सत्तर रन, सूर्य कुमार यादव के जबरदस्त आंकड़े हैं श्रीलंका के खिलाफ, छप्पन का एवरेज है। ऋषभ पंत भी ठीक ठाक ही रहे हैं, पहली इनिंग में ज़्यादा बेहतर रहते हैं, बीस का ही एवरेज है हालांकि। लेकिन उसके बाद हार्दिक पांड्या हो गए, रियान पराग के दो मैच में तीन विकेट सात रन हो गई, बाकी अक्षर पटेल ठीक ठाक हैं। और यहाँ पर रिंकू सिंह के दो मैच में एक ही इनिंग की बैटिंग आई है। रवि बिश्नोई के तीन में पांच, चार में सात विकेट हर्षदीप के, चार में तीन विकेट मोहम्मद सिराज की, तीन में से दो विकेट पहली इनिंग में, एक सेकंड इनिंग में, स्ट्राइक रेट कहीं बेहतर नहीं है। अर्शदीप ज़्यादा असरदार रहे हैं अभी तक इस टीम के खिलाफ सेकेंड इनिंग की बॉलिंग में, हालांकि पिछले मैच में और इसके पहले वर्ल्ड कप में जिस तरीके से बुद्धि लगा करके बॉलिंग कर रहे हैं उससे तो यही क्लियर कट हुआ है कि किसी भी इनिंग की बॉलिंग हो अर्शदीप अगर टीम में है तो आप इग्नोर नहीं कर सकते। बाकी रवि बिश्नोई, इनके बारे में आपको मैं बता ही चुका हूं। बाकी वाशिंगटन सुंदर पांच मैच में आठ विकेटें हैं और अगर आज ये खेलते हैं तो हंड्रेड परसेंट टीम में हमारे आएंगे ही आएंगे। पहली इनिंग में चार, सेकंड इनिंग में भी चार विकेटें हैं, स्ट्राइक रेट अट्ठारह और बारह, यानी कि सेकंड इनिंग का बेहतर है। लेकिन चूंकि लेफ्ट हैंडर्स काफ़ी सारे हैं सामने की टीम में, दो लेफ्ट हैंडर तो कम से कम है ही, अगर वही प्लेइंग इलेवन खेलती है तो एक अच्छे ऑप्शन आपके लिए बन सकते हैं। तो ये इंडियन प्लेयर्स के आंकड़े थे हेड टू हेड में श्रीलंका के खिलाफ। बाकी इस मैदान पर भी जो आंकड़े हैं वो भी आप देख सकते हैं। इसी सीरीज के जो दोनों मैचेस खेले गए हैं वही आंकड़े आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेंगे, जो कि इसके पहले टी ट्वेंटी में कोई इंडियन प्लेयर यहाँ पर खेला नहीं था। इनिंग के हिसाब से भी उसको मैंने कैटेगराइज कर दिया कि कौन कहाँ पर क्या परफॉर्मेंस लेकर के आया है इनिंग के बेसिस पर, तो इसको तो देखने की जरूरत है नहीं, वो आप पीछे देख चुके हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक और जो जरूरी चीज है वो है प्लेयर बैटल, उसको जरूर आप देख लीजिए, जिसमें आपको पता चलेगा कि जो श्रीलंकन बैटर्स हैं पहले तो वो जब इंडियन बॉलर्स को फेस करते हैं तो किसके खिलाफ कमजोर पड़े हैं, जिसमें पथुम निशंका रवि बिश्नोई पर नौ गेंद पर आठ रन बना करके एक बार आउट हो चुके हैं, वो पिछले ही मैच में हुआ था भी। जबकि अक्षर पटेल ने दो बार, अर्शदीप ने एक बार, लेकिन अर्शदीप पर उन्होंने रन अच्छे बनाए हैं, ये बात लगभग अच्छी है। बाकी स्पिन के खिलाफ इनको दिक्कत हुई है। बाकी कुशल मेंडिस ये अर्शदीप पर दो बार बीस गेंद पर छत्तीस रन बना करके, अक्षर पटेल पर चौदह गेंद पर बीस रन बना करके एक बार, सुंदर पर ग्यारह गेंद पर पंद्रह रन बना करके एक बार, और सिराज पर चार बार उनतीस गेंद पर केवल नौ रन बना करके आउट हुए हैं, लेकिन वो ओडीआई में। टी ट्वेंटीज में अभी तक सिराज इनको आउट नहीं कर पाए हैं। इसके बाद कुशल परेरा, हार्दिक पांड्या पर एक बार, तीन बार वाशिंगटन सुंदर पर, एक बार अक्षर पटेल पर और इन दोनों ही स्पिनर्स पर कमजोर पड़े हैं। इसके बाद कामिंदु मेंडिस, हार्दिक पांड्या पर एक बार, रियान पराग पर एक बार, वो भी काफी सस्ते में। तो एक चीज तो पता चल रही है, ये जो टॉप की बैटिंग ऑर्डर है, श्रीलंका का जो टॉप ऑर्डर है, स्पिन के खिलाफ कमजोर दिखाई पड़ा है। पेस को फिर भी ठीक ठाक खेल जाते हैं, वरना स्पिन के खिलाफ कमजोर पड़े हैं, ये बात काफी हद तक क्लियर है। सिमिलर आप थोड़ा सा लोअर ऑर्डर में भी आएंगे तो देखेंगे अर्शदीप ने इनको परेशान जरूर किया है पिछले मैच में। इसके बाद चरित असलंका जो है बिश्नोई पर चार गेंद पर एक रन बना करके एक बार आउट हो चुके हैं और सिराज पर आउट हुए हैं लेकिन वनडे में। इसके बाद वानिंदु हसरंगा बिश्नोई पर पहली ही गेंद पर पिछले वाले मैच में आउट हुए थे, उसके पहले अर्शदीप की पहली गेंद पर आउट हुए थे पहले वाले टी ट्वेंटी मैच में। दसुन सनाका ये भी बिश्नोई पर दो बार और पिछले वाले मैच में तो पहले ही गेंद पर बोल्ड हो गए थे। अर्शदीप पर एक बार, एक बार सिराज पर, लेकिन ओडीआई में। तो क्लियर एक चीज दिखाई पड़ रही है कि जो स्पिनर्स हैं इंडियन टीम के वो काफी हद तक हावी रहे हैं इस पूरी की पूरी श्रीलंकन बैटिंग ऑर्डर पर, प्लस अर्शदीप, अर्शदीप को भी अगर आप मिला दे तो। इसके अलावा बाकी यहाँ पर अविष्का फर्नांडो और दिनेश चांदीमल जो अभी तक तो नहीं खेले इस सीरीज में, लेकिन इन दोनों को भी देखेंगे तो वाशिंगटन सुंदर ने अविष्का फर्नांडो को दूसरी ही गेंद पर एक बार आउट कर रखा है, दिनेश चांदीमल को अक्षर पटेल ने ओडीआई में आउट किया है लेकिन तेरह गेंद पर केवल एक रन दे। तो ये काफी हद तक कहानी बता देती है कि स्पिन के खिलाफ श्रीलंकन टीम को परेशानी हुई है। जबकि इंडियन बैटिंग लाइनअप की तरफ आएंगे और इनके बारे में देखेंगे कि तो संजू सैमसन तीक्षण के दो, तीसरी ही तीन गेंद पर दो रन बना करके एक बार आउट हो चुके हैं, हालांकि पिछले मैच में पहली ही गेंद पर आउट हुए थे, जो पिछला टी ट्वेंटी मैच होता बोल्ड हुए थे। जायसवाल हसरंगा पर दो बार आउट हो चुके हैं अभी तक। और इसके बाद अगर आप देखें स्काई मधुशंका और पथिराना पर आउट हुए हैं, हालांकि मधुशंका को जम के रन बनाया है लेकिन पथिराना पर तीन बार आउट हुए हैं और पिछले दोनों टी ट्वेंटी में आउट हुए हैं पथिराना की ही गेंद पर। ऋषभ पंत मधुशंका पर पहली ही गेंद पर आउट हो चुके हैं, पथिराना पर एक बार आउट हो चुके हैं और ये पथिराना पर जो आउट हुए थे वो पहले टी ट्वेंटी में भी आउट हुए थे। बाकी रियान पराग, हार्दिक पांड्या के देखेंगे तो तीक्षणा पर एक बार, मधुशंका पर एक बार, पथिराना पर दो बार और वेल्लालागे जिन्होंने ओडीआई में केवल अभी तक इनको बॉलिंग की है उन पर भी सस्ते में आउट हो चुके हैं। तो एज ए बैटर बहुत ज़्यादा सफल हार्दिक पांड्या श्रीलंका के खिलाफ उनकी बॉलिंग के खिलाफ रहे नहीं है, हालांकि पिछले मैच में आपने देखा कैसे मैच को इन्होंने फिनिश किया। बाकी रियान पराग पथिराना पर एक बार आउट हो चुके हैं इसी सीरीज में। शुभमन गिल को देखेंगे तो ये स्पिन ठीक खेल गए हैं, पेसर्स पर आउट है खास करके पथिराना पर, और दुनिस वेल्लालागे को भी वनडे में ठीक ठाक खेला है। बाकी रिंकू सिंह भी असिथा फर्नांडो की पहली ही गेंद पर आउट हुए थे पहले टी ट्वेंटी मैच में। तो इस पूरा ये जो वीडियो के शुरू से अंत तक का अभी तक आपने पिच रिपोर्ट को लेकर के प्लेयर्स की इंडिविजुअल स्टैट्स, डेटा और जो भी उसका इंटरप्रिटेशन करके मैंने प्रेडिक्शन दिया, उसके बेसिस पर जो हमको समझ में एक चीज़ आई कि श्रीलंकन बैटर्स स्पिन के खिलाफ और साथ ही साथ इंडियन बैटर्स जो हैं वो थोड़ा सा पेस और उसमें भी अगर हम बात करें जो स्लोअर वंस अच्छी करते हैं जैसे असिता फर्नांडो हो गए या दिलशान मधुशंका हो गए या पथिराना हो गए, उनकी गेंदों पर तो आउट होते रहे, बाकी काफ़ी ठीक ठाक खेल गए सभी बॉलर्स को इंडियन बैटर्स जो हैं। और इन पूरी एनालिसिस के बेसिस पर जो फिलहाल हमारी अभी के लिए स्मॉल लीग की टीम बन पा रही है वो आपके सामने है, लेकिन जो Final Team बनेगी वो तो आपको मैंने बताया ही है कि कब किसको लेके जाना है किस इनिंग की बैटिंग बॉलिंग में, उसके हिसाब से मैं आपको Final Team टेलीग्राम के ही चैनल पर दे पाऊंगा।
टॉस का अपडेट आने के बाद ये भी बता दूंगा कि कौन सी पिच यूज हो रही है और पिच है कैसी। तो उसके लिए टेलीग्राम को जाकर के ज्वाइन करिए, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में है। और इन्हीं दोनों जगहों पर डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में ही आपको माई इलेवन सर्किल एप्लीकेशन का लिंक आपको मैंने दे रखा है, तो उसको जाकर के जो लिंक की मदद से ऐप को लिंक को क्लिक करके डाउनलोड जरूर कर लीजिए, जहां पर आपके पास एक उनतालीस रुपए की लीग मिलेगी प्राइम कॉन्टेस्ट, जिसको आप केवल एक रुपए में ज्वाइन कर पाएंगे, वो भी पांच टीमों के साथ, जहां पर आपके लिए एक बाइक प्लस लाखों का कैश प्राइज वीडियो को शुरू में आपको मैंने दिखाया था, वो विन करने का चांस आपके पास होगा, वो भी पांच बार। और बात साथ ही साथ बीस परसेंट का एक्स्ट्रा कैश पहले डिपॉजिट पर, जिसका लिए कूपन कोड भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और इसके अलावा पंद्रह सौ का कैश बोनस वो तो आपको मिलेगा ही। तो वीडियो शुरू से अंत तक पूरा देख लीजिए, पूरा फायदा उठाइए इस वीडियो को, अपनी टीमें बनाइए। अपनी टीम आपको मैं टेलीग्राम पर दे दूंगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिलहाल चलते हैं, नमस्कार।